Film की शुरुआत जेम्स नाम के लड़के से होती है जो भागते हुए अपने कॉलेज आता है क्योंकि वो काफ़ी लेट हो गया है। पर जैसे ही फिलोसफी के टीचर जिमी दरवाज़ा बंद करने वाले होते हैं, वो अपनी किताब डालकर दरवाज़ा खुलवा देता है, जिसके बाद वो क्लासरूम के अंदर आ जाता है। आप क्लासरूम में जिमित सारे स्टूडेंट्स को आज के टेस्ट के बारे में बताता है कि आज मैं तुम सबके I Q level का टेस्ट लेने वाला हूँ कि तुम्हारा दिमाग किस हद तक किसी चीज़ को सोच सकता है। तुम्हें इमेजिन करना है कि तुम लोग एक ऐसी जगह फंस गए हो जहां एटॉमिक बॉम्ब गिर रहे हैं और जिस जगह तुम हो वहां कुछ ही समय में जहरीली गैस पहुंच जाएगी जो तुम्हें मार देगी। इसलिए तुम्हें पूरे एक साल तक अपना जीवन एक बंकर के अंदर गुजारना है। और अब सब स्टूडेंट्स अपनी इमेजिनेशन के साथ वो सारी चीज़ें सोचने लगते हैं। वहीं उन्हें उनका बंकर भी दिखाई देता है जो काफ़ी लग्जीरियस होता है। अब दोस्तों आगे की कहानी बताने से पहले मैं आपको विंजो के बारे में बताता हूँ। दोस्तों अब जमाना है गेमिंग का, लेकिन सौ गेम्स खेलने के लिए आप सौ ऐप्स थोड़ी डाउनलोड करोगे, बस एक विंजो काफी है क्योंकि यहाँ है नाइफ अप, शिप बैटल और क्रिकेट जैसे सौ से भी अधिक गेम्स। जैसी स्किल वैसी ही गेम्स, इसलिए विंजो पर गेम्स खेलो और जीतो बहुत सारे कैश रिवॉर्ड्स और डायरेक्ट विड्रॉ करो पेटीएम, यू पी आई या बैंक में। विंजो वर्ल्ड में बाकी लोगों से कम्पीट करो और जीताओ अपने टीम को। और यहाँ हारने का भी गम नहीं है क्योंकि यहाँ हारने पर भी तुम जीतते हो कैश रिवॉर्ड्स। सिर्फ गेमिंग ही नहीं, शॉपिंग भी करो क्योंकि विंजो स्टोर पर मिलते एस्पल्ट और माइनक्राफ्ट की करेंसी सबसे सस्ते दाम पर, और बिग बाजार, मिंत्रा और हॉटस्टार जैसे कई बड़े ब्रांड्स के डिस्काउंट कूपन्स भी। तो जल्दी से डाउनलोड करो विंजो ऐप मेरे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से और पाओ पचास रुपए बोनस कैश एकदम फ्री। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं मूवी के कहानी से। और उसके अंदर ऑक्सीजन टैंक्स होते हैं जो एक बार ऑन करने पर एक साल के लिए टेन स्टूडेंट्स की ज़रूरत पूरा करेंगे। अब क्लासरूम में जिमित सारे स्टूडेंट से कहता है कि मैं ये टेस्ट इसलिए करवा रहा हूँ ताकि अगर कभी भविष्य में ऐसी ज़रूरत पड़े तो तुम उसके लिए तैयार रहो। लेकिन जेम्स की गर्लफ्रेंड पेट्रा जिमित से कहती कि मुझे ये गेम ठीक नहीं लग रहा, इसलिए मैं जा रही हूँ। पर जिमित कहता है कि अगर तुम यहाँ रुकी तो मैं तुम्हें ए प्लस दूंगा और अगर गई तो जेम्स को फेल कर दूंगा। जो सुनकर वो परेशान हो जाती है और जेम्स के लिए वो गेम खेलने के लिए तैयार हो जाती है। आप जिमित सारे स्टूडेंट्स को एक बॉक्स के अंदर से एक कार्ड लेने को कहता है, लेकिन जब वो जेम्स और पेट्रा को उनके कार्ड देता है तो वो खांसने लगता है, जो देख सभी थोड़े हैरान हो जाते हैं। जिसके बाद वो सारे स्टूडेंट्स को अपने कार्ड पर लिखी चीजें को पढ़ने को कहता है जो कि उस स्टूडेंट के प्रोफेशन होंगे।
और उनके प्रोफेशन के हिसाब से ही बाकी स्टूडेंट्स को तय करना होगा कि कौन बंकर में रहेगा और कौन नहीं, क्योंकि टोटल बच्चे इक्कीस है और बंकर में जगह सिर्फ दस लोगों की है। इसलिए अब सारे बच्चे अपना अपना प्रोफेशन बताते हैं, जिसमें जेम्स किसान होता है और पेट्रा इंजीनियर। और अब हम सारे स्टूडेंट्स को उनकी इमेजिनेशन दुनिया में देखते हैं, जहां सारे लोग अपना अपना प्रोफेशन जिमित को बता रहे होते हैं। पर आखिर में जब एक लड़का कहता है कि मैं कवि हूँ, तो जिमित उसे सीधे शूट कर देता है और बाकी उसे कहता है कि कवि की किसी को जरूरत नहीं पड़ेगी। पर इस पर पेट्रा को काफी बुरा लगता है। अब बाकी स्टूडेंट्स की वोटिंग की जाती है और उनके प्रोफेशन के हिसाब से जिसे ज़्यादा वोट मिलेंगे उन्हें बंकर में रहने वालों की लिस्ट में रखा जाएगा। इसलिए अब वोटिंग के हिसाब से नौ लोग सेलेक्ट हो जाते हैं और आखिर में ओपेरा सिंगर और जिमित बचते हैं। पर जिमित ने अपना प्रोफेशन बताया नहीं होता, जिस पर सारे लोग जिमित को ही वोट करते हैं क्योंकि उसका प्रोफेशन अनजान है और ओपेरा सिंगर की उन्हें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब टेन सेलेक्टेड स्टूडेंट्स कुछ समय के लिए सारी जगह की सैर करने लगते हैं क्योंकि इसके बाद उन्हें एक साल के लिए बंकर में रहना है। और तभी पेट्रा और जेम्स को गन शॉट की आवाज़ सुनाई देती है, इसलिए वो तुरंत वहां जाते हैं जहां जिमित ने उन सभी को गोली मार दी थी जिन्हें बंकर में रहने के लिए सेलेक्ट नहीं किया गया था। जो देख वो दोनों एकदम घबरा जाते हैं। इसलिए पेट्रा जेम्स से कहती है कि जिमित बंकर में रहने के लायक नहीं है, इसलिए जेम्स जिमित से छुपकर सारे स्टूडेंट्स के साथ बंकर के अंदर चला जाता है। और जैसे ही जिमित वहां आता है सभी गेट बंद कर देते हैं जो कि सिर्फ कोड डालने पर खुलेगा। जो देखकर जिमित एकदम परेशान हो जाता है, जिसकी बात सभी बंकर के अंदर आ जाते हैं। अब रात को जब पेट्रा बंकर के गेट के पास आती है तो उसे वहां जिमित दिखाई देता है जो रेडिएशन के कारण अपनी आखिरी सांसें गिन रहा होता है। वो पेट्रा को एक पेपर दिखाता है जिसमें लिखा होता है कि बंकर से बाहर जाने का कोड सिर्फ मुझे ही पता है, और इतना कहकर वो वहीं अपना दम तोड़ देता है। फिर तभी बाकी लोग भी वहां आ जाते हैं, लेकिन सभी कहते हैं कि जिमित झूठ कह रहा है, ताकि हम पूरे साल इसी बारे में सोचकर पछताते रहे कि हमने उसे बाहर क्यों छोड़ा। पर अगर ये सही हुआ तो हमें एक साल बाद मालूम पड़ेगा कि बंकर से बाहर जाने के लिए कोई कोड है, क्योंकि एक साल तक हम गेट नहीं खोल सकते हैं। अब सारे स्टूडेंट्स बंकर में अपने दिन गुजारने लगते हैं, पर हर रोज पेट्रा जिमित को देखने गेट के पास आती है जहां अब उसका शरीर सड़ रहा होता है। अब देखते ही देखते इसके बाद उनका एक साल पूरा हो जाता है, इसलिए जेम्स गेट खोलने जाता है पर वहाँ पासवर्ड लगा होता है, यानी कि जिमित सही कह रहा था, जो जानकर सभी एकदम घबरा जाते हैं और गेट को तोड़ने की बहुत कोशिश करते हैं, लेकिन इससे गेट पर खरोच तक नहीं आती। वहीं उनका ऑक्सीजन सप्लाईज भी एक ही साल का होने के कारण खत्म हो जाता है, जिससे सभी मारे जाते हैं। आप क्लासरूम में जिमित सभी से कहता है कि ऐसी हालत में तुम लोगों को जज्बात में आकर फैसला नहीं लेना चाहिए था। पर चीप्स नाम का स्टूडेंट जिमित से कहता है कि आपको कोड कैसे मालूम था, जिस पर वो अपना कार्ड दिखाता है जिसमें उसका प्रोफेशन बंकर बिल्डर होता है, जो सुनकर सभी हैरान हो जाते हैं। अब जिमित उन्हें दूसरा राउंड खिलाता है जिसमें वो सारे लोग ऐसी जगह होंगे जहां हर तरफ ज्वालामुखी फट रहे होंगे, साथ ही चारों तरफ रेडिएशन भी होगा जिसमें दुनिया के सारे लोग मारे जाएंगे, बस यही लोग जीवित होंगे। इसलिए इन्हें एक साल के अंदर जितनी हो सके उतनी जनसंख्या बढ़ानी है। इसलिए अब जिमित सबसे पहले बंकर के अंदर जाकर गन्स ले लेता है, जिसके बाद वो क्लासरूम में सभी को फिर से उनके कार्ड देता है। जहां जेम्स के कार्ड में जैसा कि वो पहले किसान था, इस बार भी वो किसान तो रहेगा लेकिन एक गे भी होगा जो कि एक बच्चे को जन्म नहीं दे सकता। पर जेम्स को किसान वाले काम आते थे, इसलिए सारे स्टूडेंट्स उसे वोट देते हैं। जिसके बाद बाकी स्टूडेंट्स भी अपने अपने प्रोफेशन के बारे में बताते हैं, जिनमें से कुछ सेलेक्ट होते हैं तो कुछ नहीं। तो जिमित उसे शूट करके कहता है कि इस बार मैं कवि बनूंगा, जो सुनकर सभी गुस्सा हो जाते हैं कि जिमित ने चीटिंग की। और अब वो स्टूडेंट जो सेलेक्ट नहीं हुए वो सभी वहां से ट्रक लेकर भागने लगते हैं, लेकिन थोड़ी दूर जाते ही वो लोग वोल्केनो के चपेट में आ जाते हैं, जिससे सभी वहीं के वहीं मारे जाते हैं। जिसके बाद बाकी बंकर के अंदर आ जाते हैं। अब रात को जब पेट्रा जेम्स के पास जाती है तो वो जैक नाम के स्टूडेंट के साथ इंटीमेट हो रहा होता है, जो देखकर पेट्रा वहां से चली जाती है। जेम्स उसे समझाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन वो नहीं समझती। इसके बाद सभी लोग ये बातें कर ही रहे होते हैं कि वो किस तरह से जनसंख्या बढ़ा सकते हैं, इसलिए सभी अपने अपने पार्टनर चुन लेते हैं। लेकिन पेट्रा बच जाती है, पर जेम्स उसके साथ नहीं जा सकता था क्योंकि वो गे है। और अब आखिर में जिमित बचता है, इसलिए पेट्रा जिमित के साथ चली जाती है, जो देख जेम्स को काफ़ी बुरा लगता है। अब देखते ही देखते दस हफ्तों के बाद भी कोई प्रेग्नेंट नहीं होता, इसलिए जिमित बाकियों से कहता है कि हमें कुछ और ट्राई करना होगा। लेकिन एक स्टूडेंट कहती है कि अब हम कुछ ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि तुम्हारी हर बात गलत साबित होती है, जो सुनकर जिमित गुस्सा होकर वहां से चला जाता है। और फिर कुछ समय बाद गन लेकर आता है और उस लड़की को छोड़कर बाकियों को वहां से जाने को कहता है। पर एक स्टूडेंट वहीं छिप जाता है और जैसे ही जिमित उस लड़की को शूट करने वाला होता है, छिपा हुआ स्टूडेंट उस पर हमला करके जिमित के कान में पेंसिल घुसा देता है, जिससे जिमित वहीं तड़पने लगता है। पर गुस्से में वो गेट के पास आ जाता है और उसमें कोड डालकर उसे खोल देता है, जिससे धमाका बंकर के अंदर आ जाने से सारे लोग मारे जाते हैं। अब क्लासरूम में जेम्स जिमित से सवाल करता है कि जब तुम मुझे और पेट्रा को कार्ड दे रहे थे तब तुम खांसे क्यों? जिस पर वो जवाब देता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, लेकिन जेम्स को कुछ गड़बड़ लगती है।
इसलिए वो कार्ड वाले डब्बे को लेकर उसे चेक करता है, जिससे उसे पता चलता है कि ये एक मैजिक बॉक्स की तरह काम करता है और जिमित के खांसने के बहाने उसकी और पेट्रा के कार्ड बदल दिया था। जो जानने के बाद वो सभी से कहता है कि जिमित ने चीटिंग की है, इसलिए हम फिर से एक राउंड खेलेंगे, लेकिन इस बार जिमित लीडर नहीं बनेगा। पर जिमित जेम्स से कहता है कि मैं तुम्हारी बात मानने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इस बार तुम्हें सिर्फ माली बनना पड़ेगा, जिस पर जेम्स मान जाता है। इसलिए अब सारे लोग इमेजिनेशन आइलैंड पर आ जाते हैं जहां भी एटॉमिक बॉम्ब का हमला होगा। लेकिन जिमित सबसे पहले सभी से छिपकर बंकर के अंदर चले जाता है और वहां से पिस्तौल लेकर एक जगह बैठ जाता है। और तभी पेट्रा उसके गले लगकर कहती है कि इतना अच्छा गेम खेलने के लिए तुम्हारा धन्यवाद। जिसके बाद वो बाकियों के पास आ जाती है और सारे लोगों से कहती है कि मैं जिसे चाहूंगी उसे चुनूंगी और इसका फैसला मैं ईमानदारी के साथ करूंगी, और अगर मेरी ये बात से सभी सहमत है तो अपना हाथ उठा सकते हो। जो सुनकर सभी अपना हाथ उठा देते हैं और पेट्रा ज़्यादातर उन लोगों को चुनती है जिसे दोनों बार जिमित नहीं चुना था। जो देखकर जिमित उससे कहता है कि तुम्हारी सिलेक्शन से मैं तुम्हें सी ग्रेड भी नहीं दे सकता, क्योंकि बंकर से बाहर आने के लिए तुम जीवित ही नहीं बचोगी। लेकिन पेट्रा उसकी एक नहीं सुनती। अब आखिर में जेम्स और जिमित बचते हैं, जिस पर वो जेम्स को चुनती है, पर जिमित कहता है कि बंकर के अंदर माली का क्या ज़रूरत है, इसलिए उसे ना चुनकर तुम्हें मुझे चुनना चाहिए। लेकिन वो जेम्स को ही चुनती है, जो देखकर जिमित एकदम गुस्सा हो जाता है और उनके आने पर वो उन्हें पिस्टल से शूट करने के लिए अपने बैग में हाथ डालता है, पर वहाँ गन ही नहीं होती। तब पेट्रा उसे बताती कि उसने गले लगने के बहाने उसकी पिस्टल चुरा ली थी और उसे लेकर वो तुरंत सभी को शूट करने के लिए ट्रिगर दबाता है, लेकिन उसमें गोली ही नहीं होती। पेट्रा अब कहती कि अगर तुमने ये हरकत नहीं की होती तब मैं तुम्हें ही सेलेक्ट करती, और ये कहने के बाद वो उसे गोली भी दे देती है। पर तभी जेम्स एक राइफल जिमित के ऊपर तान देता है, जो उसने तब ली थी जब जिमित पिस्टल लेने बंकर में गया था। और अब जेम्स के पास राइफल देखकर जिमित कहता है कि तुम मुझे मार नहीं सकते, क्योंकि एक साल बाद तुम्हारे पास बंकर से बाहर आने का कोड नहीं होगा। जिस पर फिर एक स्टूडेंट कोड बता देती है और ये उसे तब पता चला था जब सेकेंड राउंड में जिमित ने बंकर पर कोड डालकर उसे खोल दिया था, जो सुनकर जिमित हैरान हो जाता है और फिर गुस्सा होकर वहां से चला जाता है। पर इस बार पेट्रा खुद को सिलेक्टेड स्टूडेंट्स में ना रखकर अपनी जगह चिप्स को भेज देती है, जो देख सभी पेट्रा को अंदर आने को कहते हैं, लेकिन वो एक नहीं सुनती और कहती कि यहाँ से थोड़ी दूर एक आइलैंड है, हम लोग बोट से वहां चले जाएंगे।
पर चीप्स कहता है कि बोट की चाबी मेरे पास है, और जैसे ही पेट्रा चाबी लेने उसके पास आती है तो चीप्स उसे अंदर डाल देता है और खुद बाकियों के साथ वहां से बोट की तरफ भागने लगता है और फिर सभी बोट पर सवार होकर वहां से निकल जाते हैं। आप पेट्रा और बाकी सभी हंसी खुशी एक साथ एक साल बंकर में गुजार देते हैं और जब एक साल बाद वो बंकर से बाहर आते हैं तो उस आइलैंड पर कोई भी बॉम्ब अब तक गिरा नहीं होता, जो देखकर सभी खुश हो जाते हैं। अब क्लासरूम में लौटने पर जिमित सभी से कहता है कि आइलैंड पर बॉम्ब अभी तक नहीं गिरा, तो इसका मतलब ये नहीं कि तुम जीवित बच जाओगे। अभी भी तुम्हारे जीने की चांसेस बहुत कम हैं, क्योंकि तुमने कारपेंटर को सेलेक्ट ही नहीं किया जो तुम्हें एटॉमिक बॉम्ब से बचाकर घर बनाकर दे सके, और ना ही डॉक्टर को जो तुम्हारा इलाज कर सके, और ना ही किसान को जो तुम्हें खाना दे सके। इसलिए तुम सभी कुछ ही दिनों में मारे जाओगे, क्योंकि बंकर में एक साल की ही सप्लाईज थी। जिस पर फिर पेट्रा कहती है कि तुम सभी सही कह रहे थे, लेकिन मैंने लॉजिक से नहीं बल्कि अपने दिल से फैसला लिया, जिससे हम जितना समय जीवित रहे उतना खुशी से तो रहे, पर अगर मरना होगा तो खुशी से भी मर जाएंगे। अब आइलैंड में जब सभी आगे बढ़ ही रहे होते हैं तो तभी उनके सामने एक एटॉमिक बॉम्ब आकर गिर जाता है, जिसे जैसे ही जेम्स देखने जाता है तो वहाँ जिमित आ जाता है जो आदिवासी जैसा दिखाई दे रहा था। वो सभी से कहता है कि जिंदा रहने के लिए मुझे एक साल एक गुफा के अंदर गुजारना पड़ा, मैंने वो एक साल कैसे गुजारा मैं ही जानता हूँ, और ये सब सिर्फ जेम्स के कारण हुआ, क्योंकि मेरी पिस्टल में एक गोली अभी भी बची है जिससे मैं तुम्हें मार दूंगा। लेकिन सभी जेम्स को बचाने उसके सामने खड़े हो जाते हैं और अब उनके पास आइलैंड पर रहने के लिए कोई साधन ना होने पर जेम्स बॉम्ब डेटोनेट कर देता है, जिससे पूरा आइलैंड बर्बाद हो जाता है। आप क्लासरूम में लौटने पर सारे बच्चे चिप्स से सवाल करते हैं कि तुम दूसरे आइलैंड पर जाकर क्या कर रहे थे, जिस पर वो कहता है कि मैंने उसके आगे से अपनी इमेजिनेशन जोड़ दी जिसमें सारे लड़के मारे गए और मैं अकेला अपना जीवन छह लड़कियों के साथ गुजारने लगा। जो सुनकर सारे लोग हंसने लगते हैं, लेकिन जिमित का खेल उस पर ही भारी पड़ने से उसका मुंह लटक जाता है और वो सारे बच्चों को अपनी बुक सबमिट करके क्लास से जाने को कहता है। इसलिए सारे स्टूडेंट्स अपनी किताब सबमिट करके क्लास से चले जाते हैं, पर पेट्रा नहीं जाती। वो क्लासरूम का दरवाज़ा बंद करके जिमित से कहती कि मैं जानती हूँ कि तुमने जेम्स को परेशान करने के लिए उसे ऐसा प्रोफेशन दिया था। जिस पर वो बचाव में कहता है कि जेम्स तुम्हारे लायक नहीं है, लेकिन वो कहती कि मैं उसे पसंद करती हूँ और मैं तुम्हारी कभी नहीं हो सकती।
जो बात तुम भी जानते हो, जिस पर जिमित हाँ में जवाब देता है। यानी कि जिमित और पेट्रा का अफेयर चल रहा था। अब पेट्रा वहाँ से चली जाती है और जिमित क्लासरूम में अकेले बैठकर अलग अलग पॉसिबिलिटीज़ को इमेजिन करने लगता है कि वो अब क्या कर सकता है, जिसमें से वो एक में उदास होकर खाना खा रहा होता है, दूसरे में खुद को पिस्टल से शूट करके आत्महत्या कर लेता है, तो तीसरे में पेट्रा के बारे में सोचने लगता है। और उसके इसी इमेजिनेशन की दुनिया के साथ ही मूवी यहीं समाप्त हो जाती है। आशा है आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले एक्सप्लेनेशन वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।